मेरी प्यारी बैनों, प्यारे भाई, आपने बहुत इंतिजार किया, मैं गुजराट से आई हूँ आज, वहाँ सुभे मेरी सभा थी, इसलिए मुझे देर हो गई, सबसे पहले मैं आपसे शमा चाहती हूँ, कि आपको इतना इतिजार कराया हूँ नानिवत्तू, गुजरात दल्ली कारेक्रमाना मुगस कोंडू, इल्ली बंदिद्देने, गुजरात दिन्दा करनाटकक के बढ़द्रली तड़ा आगी दे, नान तम्म लेल्ला कुडा, मनस पूरुक्वागी इक्षमे याचिस्ताइदीने, तम्म ना जास्तियों तो काहिसि देने, और हमारे साथी श्री धीके शिवकमार जी श्री रंदीससिऑ जी श्री शामा नूर शिव शंकराया जी, श्री मलिका अरजुन जी, फच्री हबी मनजापपा जी, श्री मेयारा जैक्कराजी, मैंच पर उपस्थ्तेताबी नेतागं, सबी कांग्रिस के पदादिकार यह करनाटका प्रदेश है आपने हमारे देश को बहुत सारे महापुर्ष दिये आपने देश को रास्ता भी दिखाई दिखाया अपनी सभ्यता के साथ और अपनी परंपराओं के साथ और मेरे परिवार के साथ आपका एक गहरा रिष्टा रहा है इवहतौ करनाटक राज्जा हल्वारू महान बावुर्णवा मेरी दादी जी इंद्रा गांदी जी जब संकट में थी जब मुश्किलों में थी तब आपने उनका साथ दिया आपने सुना होगा कि उनकी शहादत से एक दिन पहले जब वो भाशन दे रही थी ऐसी ही एक सभा में तो उन्होंने ये कहा था कि अगर किसी ने उनकी हत्या की तो इनके खून का एक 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 कत्रा इस देश को जीवित करेगा इवत्तु इंद्रा गांजी जी अवरू तीर कोड़के मदलू थीर कोड़के हिंदिन दिना आउर वरोन मा तेड़िदरो ये ना दरो और तीर कोंडरे आउर और रख्ता दा वंदोंदू कना कुड़ा यी देशाना का पाड़ते रक्ष्ने माड़ते अधिर परवागी नि ने आपको जीवित किया है आपका विकास कराया है और आपके प्रदेश को खुशाल बनाया है इवद तु नानु कुडा करनाटक राज्यक बंदागा ननक विश्वास आई दे अवरी देश कागी हर्स दनता उन्दों तोट रखता कुडा इदेश दा अभिरिद्धी माड़ अभि आपके प्रदेश के चुना हुए कुछ महीनों पहले उस समय मैंने आपके प्रदेश का काफी दोरा किया इवद तु इली लोग सबेश्वावने डिताई दे आदरेक केलिव दिन दे हिंदे इदे जाग दली विदान सबेश्वावने आदंता संदर दली नां तम्म नेला बंद मात अड़सी देने उस समय कॉंग्रेस के सारे नेताओं ने आपसे बार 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 यही बात कही कि आप चुनाव को अपने विकास के मुद्दों पे लड़ाईए इवद तु आ विदान सबेश्वावने मारता इर्बेका दंता संदर दली नमा कॉंग्रेस पक्षण आयक रिलारू खुड़ा इंडता है द्रू इचुनावनेशना निम्म समस्य गड़बग्ये निमत विचार गड़बग्ये आलो चने माड़ी मत दना माड़ी अंता आप सभने सही निर्णे लिया कॉंग्रेस का समर्थन किया और अपने जीवन में आप उसके जरी लेवभ बतलावलाए नुटा जानते हैं की करनाटका में आपकी सरकार चल रही है आपको ग्रिह लक्ष्मी योजना के जरीए करोडों महिलाओं को मदद मिल रही है सारी मेरी बेहने आज पूरे करनाटक भर में बस की आत्रा मुफ्त में कर रही है ग्रिह जोती योजना से आपको 200 यूनिट बिजली मुफ्त में मिलती है अन्ना भाग्य से साड़े चार करोड लोगों का फाइदा हुआ है और युवा निधी से डेर लाक युवाओं को वजीफा मिल चुका है और दस लाक युवाओं को वजीफा मिलेगा हूँ इवत्तु नीव तोगंडर तक कंता आईतिहासिक वादन्ता निर्दार दिन्दा करनाटक राज़दा कोट्टिया अंतर हेंड मकल गे ग्रिह लक्ष्मी योजनेडी यली एड सावर रुपाई नेरवागी अवरगे पावती आखता है दे ग्रिह जोती योजनेडी यली यलारगू कुडाई इन्नूर यूनिट विद्युत्तु उचितवागी कोडता है दे शक्ती योजनेडी यली कोट्टिया अंतर हेंड मकली गत्तु बसली उचितवागी प्रयाणा मारता है दे अन्न बाग्या योजनेडी अली कोट्यांत्र मनेगर गे हत्त केजी अक्की बरताई दे प्रतिबाव अन्त यू कर गे युवनिदी योजनेडी अली मूर्सावर रुपाई भत्ते इवत्तू निमक बरताई दे अब जो निर्णें आप लेने जा रहे हैं इस चुनाओं में वो तै करेगा कि हमारे देश के अगले पात सालों के लिए हमारे भविश्य में क्या होगा हमारी देश की आज परिस्थिती ये है कि जो केंद्र की सरकार है वो देश की जनता के लिए नहीं वो बड़े-बड़े खरब पतियों के लिए चल रही है इसका नतीजा ये है कि 45 सालों में सबसे जादा बेरोजगारी आज हमारे देश में है सतर करोर नव युवक बेरोजगार है 30 लाग पद केंद्र सरकार में आज खाली पड़े है आप सब मैनत से अपने बच्चों की परवरिश करते हो किसी भी तरह से आप मैनत करते हो पैसों की बच्चत करते हो ताकि बच्चों को अच्छा एजुकेशन अच्छी शिक्षा मिल पाए आज गरीब से गरीब परिवार सबसे पहले ये चाहता है कि बच्चा शिक्षित बने और बड़ा होकर उसको रोजगार मिले किसान सारी मुश्किलों का सामना करते हुए महंगाई का सामना करते हुए संघर्ष करते हुए अपने बच्चों को पढ़ाता लिखाता है लेकिन आज देश में ये स्थिती है कि चाहे आप कितना भी कमा कर अपने बच्चों को पढ़ाएं तब भी उनके लिए रोजगार सुरक्षित नहीं है आपको पता नहीं कि भविश्य में उनको रोजगार मिल सकेगा कि नहीं मिल सकेगा क्योंकि केंद्र की सरकार ने रोजगार बनाने की कोई योजनाए नहीं कि बनाई है जहां जहां से आपको रोजगार मिलता था वो सारी जो सारे साधन है वो तकरीबन खतम होने जा रहे हैं खेती के हर समान में GST है महंगाई इतनी है कि किसान कमा नहीं पाता है जब किसान कमा नहीं पाता है तो मजदूर कम रखता है अपनी खेतियों पे तो एक जमाने में खेती से जो कमाई होती थी उससे आप गज़ारा कर लेते थे आज खेती से ना रोजगार मिल रहा है ना कमाई हो पा रही है रोजगार छोटे और मध्यम बिजनस से भी बनते थे और बड़े बड़े जो सरकारी कारोबार थे उनसे बनते थे चोटे उध्योगों को नोट बंदी और GST से मार कर उनकी कमर तोड कर ये स्थिती बना दी है कि छोटे और मध्यम बिजनस से भी रोजगार नहीं मिल पा रहे हैं और जितने बड़े PSU थे जिनसे आपको सरकार रोजगार देती थे वो सारे के सारे उनके जो सबसिडरीज हैं वो बड़े बड़े खरब पतियों को दे दिये गए हैं तो रोजगार बनाने का काम नहीं किया महंगाई को इतना बढ़ा दिया कि आज अगर कोई बिमार हो आपके घर में आपको इलाज कराना हो मुश्किल होती हैं अगर आपके प्रदेश में कांग्रेस की गैरंटी लागू नहीं होती तो आप इतनी मुश्किलों का सामना करते आज जैसे पूरा देश कर रहा हैं इवत्तु नीव नोड़ ताहिदीरा ये नी बेले एरके जोतेगे इवत्तोंदु मनेयल्ली यार्गादरू सन्ना पुट्टा आरोग्या केट्रे आवर गेनादरू चिकित्से पडिबे कंतंदरे आवरों दास पत्रे गोधरे साकष्टू होरे आवर मेल बीलत दे इवत्त असनागिद है तो अगर गहराई से आपको एक बात समझनी है आज इस चुनाओं में अपनी सरकार के बारे में जो केंद्र में चल रही है अपने प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के बारे में तो आपको ये गहराई से समझना पड़ेगा कि उनका ध्यान किस सब्सक्राइब केंद्र लिर्तकंता सरकारा नरेंद्र मोधी और सरकारा और गमना और आलोच ने याव कड़े गिदे याव दिखना लिए तेड़ी ताव गंबीर वाग आलोच ने माडवेका गिदे आपको टीवी पे दिखता है कि मोधी जी बड़े-बड़े इवेंट कर रहे हैं ऐसे बड़े-बड़े मंचों पे खड़े हैं लेकिन आपको ये कभी नहीं दिखता कि मोधी जी किसी घरीब के घर गए हैं किसी किसान से हाल-चाल पूछने गए हैं नीविवत्तु माद्दी मगलली टीवी गलली नोड़ती रा नरेंद्र मोधी यहुरू दोड़ दोड़ कारे क्रमगलली बागवाई सतरे दोड़ दोड़ वेद केगल मेले बंदू बाशनिगल मारतरे विज्जु मने इंदा कारे क्रमगलना मारतरे आदरे इवत्त तर्गु कुड़ा नीव नरेंद्र मोधी यहुरू ना अबब बड़ रहीतन जेते नोडिला अब निर के लिए काम कर रहे हैं लेकिन सचाई यह है कि उनकी सारी नीतियां बड़े-बड़े खरब पतियों के फायदे के लिए बंती हैं इवत नरेंद्र मोधी जी औरो दोड़ दोड़ गोश नेगलना कूग तरे यल्लार मुंदे एड़ तरे सब के साथ सब का विकास अंतेड़ इसका प्रमान ये है कि सारा आज देश का कोईला देश का पावर बिजली देश के बंदरगा देश के हवाई अड़े देश की सड़के आज सारी की सारी उनके बड़े मित्रों को खरपती मित्रों को सौप दी गई हैं सेक्टर हो याव पुबिक सेक्टर हो इस देश की जंता के समर्थन उसकी महनत के साथ Congress Party ने यह सेक्टर्स खड़े किये इवत्तु खास गिया वलियग्णा लागिर बोदू सरकारी वलियग्णा लागिर बोदू यह अब रिद्धिग्ण ना इए यह डिवलप्मेंट ना Congress पक्षा इदेश द जनर जते इनसे आपको रोजगार मिलता था इनमें आपको आरक्षन भी मिलता था इद्रली निम्गे उद्योगान शिखता है तो इद्रली निम्गे मीसलाती कुडा सिखता जितो आज जब मोदी जी यह जितनी भी सरकारी जो बड़े-बड़े कॉपरेशन बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनको जब अपने मित्रों को देते हैं तो जब यह प्राइवेट बनता है तो आपके अरक्षन भी घटते हैं इवत्तू नरेंद्र मोदी जी अउरो इदेश दोटड़ समस्ते गणना उद्यमी गणना खारकाने गणना और स्नेही तरगे खासगी करना माड़ी कोटनता संदर अब दल्ली इस समस्ते गणनता मीसलाती रद्दागते मीसलाती मुगदोगते जब देश की सारी संपत्ती ये लेकर अपने पांच छे बड़े बड़े खरपती मित्रियों को देते हैं तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा भ्रश्टा चार है ये सारी संपत्ती सारा धन आपका है जो आपकी स्कीमों में आपके प्रोग्रामों में जाना चाहिए अगर सरकार की नियत ठीक होती तो जैसे कॉंग्रेस की सरकार ने यहाँ पे गैरेंटी के द्वारा आपकी संपत्ती वापिस आपके हाथों में डाली है तो केंद्र की सरकार भी ये काम करके दिखाती अगर हम किसी भी देश्वासी से पूछें कि क्या तुमारे जीवन में तरक्की आई हैं क्या ये नरेंद्र मोदी जी की जो केंद्र सरकार है इसने तुमें रोजगार दिलवाया क्या तुमारे जीवन में कम मुश्किले हैं कि जादा मुश्किले हैं तो एक ही जवाब मिलता है कि हमारे जीवन में तरक्की नहीं आई हमारी मुश्किलें बढ़ी हैं तो इस देश का गरीब इस देश का किसान इस देश का मजदूर और गरीबी में धकेला जा रहा है और इस देश के जो बड़े बड़े खरब पती हैं वो और भी अमीर होते चले जा रहे हैं इसके साथ साथ दस सालों में एक और चीज भी हुई है इदर जोतेगे फट तर्श दली इन्नों दुक्यलसा कुड़ा आगी देश की नहीं पूरी दुनिया की सबसे अमीर पार्टी बन गई है भारतिय जंता पार्टी इविश्वद लने अत्यंत सावकार पार्टी आगी परवर्त ने आगी देश की नहीं पूरी दुनिया की सबसे अमीर पार्टी है एक रिपॉर्ट आई कि इन्होंने इन सालों में साथ हजार क्रोड रुपए अपनी पार्टी पे ही खर्चे है इसके साथ साथ सोला लाग क्रोड रुपए इन्होंने बड़े बड़े खरबपतियों के माफ किये इदर जोते गे यूरु अदनार लक्ष कोटी रुपाए गड़ साला ना बंडवार शाही गड़गे दोड़ड़ उद्यमिगड़गे और सनेहितर गे साला मन्ना माड़ी दर है तो एक तरफ इन्होंने इतना पैसा एकठा कर लिया है कि इनकी पार्टी दुन्या की सबसे हमीर पार्टी बन गई इन्होंने बड़े बड़े खरबपतियों के कर्द माफ कर लिये हैं दूसरी तरफ मेरी बेने आप दुकान जाती हैं, पैसे लेके जाती हैं कुछ खरीदने के लिए, आधे टाइम आप खाली हाद वापिस आ जाती हैं। दूसरी तरफ मेरे किसान भाई सुबह से शाम तक इस कड़ी धूप में मैंनत करते हैं इस धर्ती को सीचते हैं अपने पसीने से और फिर भी अपने बच्चों को खिला नहीं पाते हैं दूसरी तरफ किसान दस-दस हजार रुपए के लिए आत्म हत्या करता है और सरकार उसका एक रुप्या माफ नहीं करती इवत्तू ओंद कड़े भारतिय जन्ता पार्टी तन पक्ष के कास गड़ना संग्राणे माण कोंडू विश्वदल्ले अत्यंत सावकार पार्टी आगि इल्कूतिर्त कंत ता यंदुर तावू अंगडी गोगबुट्टू एनो उन्दू कोंड़कों बर्बेकंत अंगडी गोधरे बेले एरिके इंदा नीवा बेलेगलना नोडी मनेक बनबड़ती रा रहित्री वत्तू बेले-बेली बेकंतंदुरे ओला माण बेकंतंदुरे तोता माण बेकंतंदुरे आवर बलस्ताय दंता पदार्टकड़ बेले यल्ला कूड येल्ड पट्टु जास्ती आगोगिवे रहित्नु संकष्ट के सिल्की दाने अद धुल्ले दुक्कू जोते लिए इवद तो कोट्या दी पटिगण लक्षांतर कोटी साला मन्ना आगते अब रही ता येड लक्षा मूर लक्षा नालक लक्षा साला माड़ रहे इवद रही तो आपको कुछ ग्यारेंटी देंगे जिससे आपकी संपत्ती वापिस आपके हाथों में आएगी तो मौदी जी कहते हैं कि इनके पास यह सब करने का पैसा ही नहीं है कि हमारी अर्थ व्यवस्था ठप हो जाएगी तो मैं उनसे पूछना चाहती हूं कि ये सारे पैसे इनकी पार्टी को इतना धनवान बनाने के लिए कहां से आए किसके पैसे आए अगर देश के पैसे नहीं ह हैं और सोला लाग क्रोड रुपए जो इन्होंने अपने बड़े खरबपती में त्रोकों भाफ किये वो पैसे कहां से आए क्या उन पैसों ने उनको देख कर या उनको अपनी पार्टी में भर कर उनको उन्होंने अध्वस्था की का नुक्सान नहीं किया इवत नानु नरेंद्र मोधियवर गोंदू प्रश्णे मार्तिनी नरेंद्र मोधियवर एलतरे नाव रहितर साला मन्ना माडबेकू रहितरगे अनकूला माडबेकू अन्तंदंता संधरपदल्ली नरेंद्र मोधियवर एलतरे अधके कासलिंदा बरत्ते आ कासन ननाव हेक पेख्टर बेकागिदे इदेशा हालाग आवगुत्ते अन् थेल्तर आदरे नरेंद्र मोधियोरे इवत निम्पक्ष के इस्टेल्ला कोटि रुपाएगल संग्राने आगबेकन्दर इवत नीवु बंडवाळ शाहिगणे अधनार लक्ष कोटि सालामन्ना माड़बेकन्दर आपने देखा होगा कि एक स्कीम निकाली इन्होंने एलेक्टारल बांड स्कीम जिसके जरिये इन्होंने सबसे चंदाली इवत्तु नरेंद्र मोदी आउरू एलेक्टारल बांड जन्तेली उन्दोसा आई योजने ना कंडिड़ दरे आई योजने ये मुकांतर वागी बंडवाळ शाहिगल त्रिंदा आउरू देणिगे गिलना स्वीकारा मारता इदरे इन्होंने उन लोगों से चंदाली जिन्होंने गुजरात में वो पुल बनाया जो गिर गया था और जिसमें सेक्ड़ो लोगों की मौत हुई इवत तोरू ये एलेक्टरल बांड जली यारत्रिंदा देणिगे तो गोंड़ी दरन तंदरे गुजरात दली इद्धनता ओंदू ब्रिज्जू याव ब्रिज्जू बिद्धो इतो आप बिद्धो द ब्रिज्जीन कांट्राक्टर कडे इन्दा यूर देणिगे ना तरिंदा चंदा तो गुणडि दरन तंदरे ओवीड डिन संदर अब्दली लशी के ना तयार माड़ दोरत रिंदा यूर चंदा तो गुणडि दरे निमलार्गू कूडा कोविड लसी के हा कि दरतान न है आपको याद है उस वैक्सीन की सर्टिफिकेट पे किसका फोटो था किसका फोटो था यार चित्रा इतो यार दो आज कुछी दिनों पहले एक रिपोट आई जिसमें लिखा है कि उस वैक्सीन को लेने से कई लोगों को अचानक हार्ट अटैक आ सकता है अच्छे खासे सेहत मन्द नौजवान लोग जिनको हार्ट अटैक ऐसे हो रहा है बीमार नहीं है वो वैक्सीन की वज़े से हुआ और सारी वैक्सीन सिरफ एक कमपणी ने बनाई जिसने मोधी जी को बावन करोड का चन्दा दिया सचाई ये है बहनों और भाईयों कि चाए वैक्सीन हो चाए इनोंने किसी पे चन्दा और किसी पे छापा मार कर चन्दा लिया या किसी पे केस डाला चन्दा लिया केस वापिस ले लिया या ठंडे बस्ते में डाल दिया और ऐसे बहुत सारे मिसाल है सचाई ये है कि ये सरकार भ्रष्ट है बंदुगणे इवत्तु कोवीड वैक्सीनिंदा पड़कोंडर तक्कंता देणिगे आगिर बोधू राजकार्णिगल मनेगलना रेड माडिर दागिर दागिर बोधू केसिगलना हाकिर दागिर दागिर बोधू और क्योंकि इनकी पूरी साथ गांट बड़े बड़े खरपतियों के साथ है इसलिए जो मीडिया है जो सारी बड़े बड़े खरपतियों की है वो भी आपको सच्चाई नहीं दिखाती इवत्तु इदेश दली नरेंद्र मोदी अवर यलास नेहीतरू कुड़ा कोट्यादी पतिगड़ आगिर तक कंता रुआगिर दरंदा इपतिगड़ो माड़ी मदवर ना कोंड़ कोंड़ो आवर बायगड़ गे भीगा आकसी जो जो आवाज उठाता है उसको दबाने की कोशिश होती है विपक्ष के जितने भी नेता है उनको दबाने की कोशिश की है उनको धमकाने की कोशिश की है आज इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ होगा हमारे देश में कि दो दो मुख्य मंत्री जेल में पड़े हैं चुनाव के समय खुद चंदा ले लेकर दुनिया की सबसे अमीर पार्टी बन गए और कॉंग्रेस पार्टी के खाते बंद कर दिये ताकि चुनाव में हम कोई खर्चा ना कर पाएं तो आपकी इतनी सारी समस्याएं हैं महंगाई है बेरोजगारी है अगर आपके पास कॉंग्रेस की गारेंटी नहोती तो और भी मुश्किलें होती जैसे पूरे देश भर में हैं देश की सरकार भरस्ट है बड़े बड़े खरब पतियों के साथ पूरी साथ गाठ है और आपके प्रधान मंद्री जब भी आपके सामने आते हैं तो आपकी बात नहीं करते आपके विकास की बात नहीं करते किस तरह से किसानों को आगे बढ़ाएंगे कैसे महिलाओं को आत्म निर्भर बनाएंगे किस तरह से नौजवानों को रोजगार देंगे ये सब बाते कभी नहीं करते परीहारगर ना कंड़कोडंता उन्दु कारक्रमाना रूपसिल्ला करनाटक राज़ द लिर्धकक कन्ता गारेंटी गलिन्द इवद्धो करनाटक राज़ द प्रजगळू नीवसंत्रुप्त्रागी दिरा आधरे देश्ट लिर्तकंता परिस्थिती इवद तु बदलाग बेकागिद है योजनेगरना नाव रूप्सकों बेकागिद है आप प्रधान मंत्री चुनते हैं एक इतिहासिक परंपरा है हमारे देश में कितने महामपुरुष प्रधान मंत्री रहे पंडित जवाला जैसे शास्त्री जी जैसे बड़े बड़े नेता रहे दो-दो प्रधान मंत्री शहीद हुए आप प्रधान मंत्री जब चुनते हैं तो आपका पूरा आधर उनके प्रती होता है और आपकी ये आशा होती है कि जिस पद को पेवा असीन है उस पद की गरिमा वो रखेंगे इवत्तु ए देश्तल्दी प्रधान मंतरी किल्ना आयके मार नटन्ता उन्दु उल्ले सम्स्कृती इतीहासाईदे। इदेश्दली नावु जवहरलाल नहरु अवरु लालबावदुर शास्त्री अवरु इरीतिया दंता उत्तमवाद दंता प्रदानमंत्रिगर्णा आयके माण कुड़ंता उन्दु इतिहासाईदे लेकिन आज हमारे प्रधान मंद्री मंच पर आते हैं उनके साथ एक ऐसे नेता आते हैं जिन्होंने सैक्णों महिलाओं का बलतकार किया और प्रधान मंद्री उनके नाम पर वोट मांगते हैं इवाद तु यंता दुश परिस्तिती बंदिदें तंद्रे इवाद तु नूरार एंड मक्ड मेले दौर जन्या बलतकारा मार दन्ता अब अब्यर्ती जोतेगे और जब सारी बाते बाहर आती हैं तो यह आदमी भाग जाता है निकल जाता है देश से और प्रधान मंत्री जी और ग्रे मंत्री जी उनको पता ही नहीं चलता वो आपके सामने आकर क्या कहते हैं कुछ कहते हैं जैसे उनको पता ही नहीं है इनको सब कुछ पता होता है सारी जानकारी होती है कौन सा नेता कहां है कहां जा रहा है और यह नेता भाग के निकल गया इनको पता नहीं चला यूर्गे यला यूर्गे ला माही ती रते आद रे यून इवत्तु देशा बिट्टु खोरगडएगे परारिया दंता संदर्ब दली यूर्गे माही ती इला अंतेडी नाटका मारतर है इन्हों अपनी पद की अर्गरिमा एतनी इस तर पे ले आये हैं यह कि आज चुनाओं के समय आपसे बहकी बहकी बाते करते हैं इवत्तु यूरुयावरी ती अदंता उंदु परिस्टीग बंदी दर अंतंद्रे चुनाओंने संदर्बा बंदी दे चुनाओंने नेडिताइद देन तमत्रेलारुकुडा फुच्च्च्च अदंता मात गड़ना मात अरता इदर है एक तरफ कहते हैं कि महिलाओं को आत्म निर्भर बनाना है दूसरी चरफ जहां जहां महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ है वो किसके पक्ष में खड़े हुए हैं और किसकी रक्षा की हैं उ सब्सक्राइब किस्मू से कह सकते हैं कि यह महिलाओं की सुरक्षा कराएंगे चुनाओं के मंच पे आकर पाकिस्तान की बात करते हैं जब चुनाओं भारत में हैं दो दिन पहले गुजरात गए और सब को बताने लग गए कि कॉंग्रेस पार्टी एक्स रे मशीन लेके आपके घरों में आएगी आपका सोना चुराएगी इवत्ताव रेड़ता दरे निम मने लेना दरू निव येडर रासगळना साकी दरे ओन दसूना कांग्रेस पक्षा तोगंड हो गत्ते हैं तेली ये उमीद रखी थी आपने अपने देश के प्रधान मंत्री की या अपने उमीद रखी थी कि आपके लिए कुछ करके दिखाएंगे ये लेकिन ये सब बाते नहीं कह सकते क्योंकि उन्हों ने ये काम किया नहीं इवत्तु हत्तोर्श गळा आढळितत नुट्रा आवर निमत्रा बंदो उअर् साधनेगलना एड़बेका अगा इड़बेका आगित्तो नाव सावरार संक्याली शालेगलना तेगदी दीवी, सावरार संक्याली आसपत्रेगलना तेगदी दीवी, सावरार संक्याली नावू कमपनीगलना खारकानेगलना तेगदी दीवी, रस्तेगलना माड़ दीवी, उद्यमीगलना तंदी दीवी, उद्योगा कोटि दीवन त तो अब समय आ गया है कि आप एक नया प्रधान मंत्री चुने अब समय आ गया है कि आप अपने देश की राजनीती को भी ठीक करके दिखाएं जिस तरे से आपने करनाटका की राजनीती को किया है ये देश आपका है आपकी जिम्मेदारी है आपको इस देश की हिफाज़त करनी है तो भविश्य के बारे में सोचो अपने जीवन में जो संघर्ष है उनके बारे में सोचो और ये जो टीवी पे होडिंग्स पे आपको दिख रहा है इसको परे करो अपनी सच्चाई पे उत्रो और अपना वोट अपने ही पक्ष में दो ताकि आपके ऐसी सरकार केंदर में भी आए जो सारी गैरंटी करके आप कोदि इवत्तो इदेशा निम्मधो इदेशा निम्मा आस्ति इवत्ती चुनावने औरली निम्म भविश्याएदे निम्म भविश्यद भग्ये निम Councillor देशित बग्ये निम्म मक्कड़ बग्ये आलोचने माड़कोंडू मतदाना माड़ी इचुनावने लिए टीवी गलली मीडिया लिए होडिंग गलली नरेंद्रमोधी एनंता तोर्स्ते दर अधन्ना नोडी दारी तपोग बड़ी निम्म समस्येगल बग्ये योचने माड़ इस चुनाओं में कॉंग्रिस जो ग्यारेंटी आपको दे रही है मेरे जाने के बाद या हो सकता है इससे पहले भी आपको बताई गई होंगी और नहीं तो मेरे जाने के बाद भी आपको बताई जाएंगी आप इनको ध्यान से सुनिये और समझिये कि कॉंग्रेस पार्टी आपके लिए काम करना चाहती है आपको मजबूत बनाना चाहती है आपके अधिकारों को मजबूत बनाना चाहती है और इस देश को मजबूत बनाना चाहती है तो आप कॉंग्रेस पार्टी का भारी समर्थ करिए भारी बहुमत से हमारे यहां के उमीद्वार को जुठाइए ताकि आपके भविश्य में पूरी तरे से तरक्की आए प्रदेश के सरकार से भी और केंद्र की सरकार से भी इवत तुनी मेलर्गु गोत्ति दंगिने कॉंग्रेस पक्षा तरन्न प्रणाळके यहली हलवारु गैरंटी योजनेगलना गोशने माडिदे 25 गैरंटीगलना कोट्टिदे आ गैरंटीगलना मुकांत्रवागी निम् बालगलना निम् बदककड़ना असनागी माड़ंता केलसाना इवत यावदादु पक्षा माड़ं निम् गोड़ले अभ्यर्थी ना कोट्टि निवी प्रतिभावनता अभ्यर्थी निम् बदककड़ना इंतजार किया आप सबको घर जाना पड़ेगा अभी शाम गोड़ने होने लग रही है धन्यवाद निम् मेलर कोड़ना मनस पूरु पादलता धन्यवाद दन्यवाद एलता जोरागी जाए हिन्ड निवी फर्स्ट निर्भीत हिंदा निम्म परवागी